हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टार्ट विद प्राउड के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म में। आज है तीन अगस्त 2020। आज के इस वीडियो में हम सेकेंड अगस्त की भी न्यूज़ को डिस्कस करेंगे, क्योंकि कल संडे होने की वजह से वीडियो अपलोड नहीं हो पाया। और आज है रक्षाबंधन, तो आप सभी को हैप्पी हैप्पी रक्षाबंधन। रक्षाबंधन की खूब खूब शुभकामनाएँ। आप अपने घर में रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखते रहिए। कि यह वीडियो यूपीएससी और किसी भी स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी मुद्दे होते हैं हम सभी मुद्दों को एक एनालिटिक फॉर्म में डिस्कस करते हैं ताकि कोई भी फैक्ट छूटने ना पाए। उसका हम करंट अफेयर्स के साथ जुड़ाव देखते हैं, साथ ही बेसिक सब्जेक्ट के साथ जुड़ाव देखते हैं। और यह एसएससी, बैंकिंग, रेलवे और अन्य वनडे एग्ज़ामों के लिए भी उतना ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चन भी होते हैं जो किसी भी एग्ज़ाम में वन लाइनर के रूप में बन सकते हैं। और यह पूरा वीडियो हिंदी में होता है, हिंदी में ही आपको स्लाइड दी जाती हैं और हिंदी में ही डिस्कशन किया जाता है। ऐसा नहीं है कि आपको इंग्लिश में स्लाइड दिखाई जाए और हिंदी में बोला जाए, जैसे कि आप कई और चैनलों में देखते होंगे, जिससे हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए काफ़ी कन्फ्यूजन पैदा हो जाता है। तो स्टार्ट विद प्राउड टीम का यही उद्देश्य है कि हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया जाए ताकि हिंदी में ही सारा मटेरियल हो, क्योंकि एग्ज़ाम में ओवरऑल उनको हिंदी में ही लिखना होता है तो उनकी प्रैक्टिस होती रहे। तो आइए आज के हम टॉपिकों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। आज हम सचेतक, जिसको व्हिप के नाम से जाना जाता है, यह क्यों चर्चा में है और राजस्थान संकट से इसका क्या संबंध है, इसको देखेंगे। और आज का अट्रैक्शन पॉइंट मुल्लापेरियार डैम का विवाद होगा, जिसको हम शुरुआत से लेकर अब तक की कहानी को पूरा समझेंगे और जानेंगे कि इसमें किस किस तरीके का विवाद उत्पन्न हुआ है। ग्रामोद्योग विकास योजना के बारे में जानेंगे। ढोल, जिसको हम ढोले भी पढ़ते हैं, इसको एशियाई कुत्ता भी कई बार कह देते हैं, इनके बारे में पूरी जानकारी लेंगे और इसका IUCN का स्टेटस क्या है यह भी देखेंगे। हाल ही में प्रेम भाटिया पुरस्कार इंडियन एक्सप्रेस के किस पत्रकार को दिया गया, हम यह जानेंगे, क्योंकि यह किसी भी वनडे एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2020 के बारे में जानेंगे और साथ ही साथ इसको देने वाली संस्था जो है CSIR, इसके बारे में भी जानकारी लेंगे, ताकि किसी भी एग्ज़ाम में अगर फैक्चुअल के साथ साथ बेसिक का क्वेश्चन, क्वेश्चन भी डाल दिया जाए तो आपका गलत नहीं हो। हम यह भी जानेंगे कि सिक्किम में किस व्यक्ति का निधन हो गया और वह किस संस्कृति से संबंधित थे। ई फ्लो हाल ही में उत्तर प्रदेश में न्यूज में है और यह किस नदी को शामिल करने की इसमें बात की गई है।
दासता रिपोर्ट 2020 को जानेंगे और भारत इस रिपोर्ट में कहाँ खड़ा है, भारत की स्थिति कैसी है, हम इसको जानेंगे। और आज के प्रश्न के रूप में मैं आपको टर्म्स ऑफ रेफरेंस का क्वेश्चन दूंगा जो आपको बताना है और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं सचेतक से। सबसे पहले यह जो न्यूज़ ली गई है द हिंदू न्यूज़पेपर से ली गई है। अब सचेतक या व्हिप भी उसको बोलते हैं। ये खबरों में हाल ही में इसलिए रहा क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता है कि राजस्थान में कैसा संकट चल रहा है। उसी संकट के हिसाब से जो राजस्थान कांग्रेस के चीफ व्हिप थे उनके द्वारा बागी विधायकों की अयोग्यता को सिद्ध करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष को बोला गया, जिसके बाद उच्च न्यायालय ने विधानसभा के इस आदेश पर रोक लगा दी। फिर जो चीफ व्हिप थे वो पहुंच गए कहाँ, सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और उन्होंने केहोतो होलोहान प्रकरण 1992 का हवाला देते हुए इसमें एक याचिका हाई कोर्ट के खिलाफ दायर कर दी। अब सचेतक, अब शॉर्ट में हम समझ लेते हैं कि इसमें एक तो व्हिप है, दूसरा हाई कोर्ट है, तीसरा सुप्रीम कोर्ट, तीन इसमें पार्टियां हैं। इन्होंने विधायकों को बागी ठहराने के लिए जो विधानसभा का अध्यक्ष हैं उनको अधिकार दिए जाते हैं, उन पर रोक लगाई। इसके विरोध में इन्होंने हाई कोर्ट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर दी। अब ये तो हो गई करंट की बात। अब अपन देख लेते हैं कि सचेतक होता क्या है और यह करता क्यों है, क्योंकि एग्जाम में यही पॉइंट पूछा जाएगा आपसे। अब सचेतक किसी भी राजनीतिक दल का एक अधिकार प्राप्त व्यक्ति होता है जो संसद सदन अथवा विधानसभा के अंदर दल के प्रवर्तक के रूप में काम करता है। यह अवधारणा हमने ब्रिटेन से ली है। मुख्य राजनीतिक पार्टियों के द्वारा अपने सदस्यों में से सबसे वरिष्ठ व्यक्ति जो होता है उसको व्हिप के लिए चुन लिया जाता है और साथ ही साथ एक सहायक को भी नियुक्त कर दिया जाता है ताकि कार्यों में आसानी हो सके। अब इसके कार्य क्या-क्या होते हैं? पार्टी सचेतक या व्हिप सदन में अपनी पार्टी की संख्या को बना के रखता है और मतदान में भाग लेने वालों को सुनिश्चित करता है कि आपको किस मैटर में वोट देना है और किस मैटर में वोट नहीं देना है, जैसा कि अभी राजस्थान संकट के विवाद में आपने सुना होगा। इसके निर्णय के उल्लंघन का मतलब है कि पार्टी से बगावत करना। लेकिन अगर एक कंडीशन यहाँ पर है, अगर आप टू थर्ड के साथ अनुमति प्राप्त करके बगावत करते हैं तो इसकी अयोग्यता का निर्धारण अध्यक्ष के ऊपर है कि वो आपको अयोग्य करार देते हैं या नहीं देते हैं। लेकिन ये आप याद रखना, ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है कि टू थर्ड के साथ आप बगावत कर सकते हैं, लेकिन आप अकेले बगावत नहीं कर सकते। और यही इस केस में हुआ कि सचिन पायलट अकेले बगावत नहीं कर सकते थे, उनके साथ कुछ विधायकों का साथ होना चाहिए था। आइए इसके संबंध में कुछ और जानकारी हम डिस्कस कर लेते हैं।
राजनीतिक पार्टियों के द्वारा तीन प्रकार के व्हिप या निर्देश जारी किए जा सकते हैं। नंबर एक, अगर एक लाइन वाला है तो वह विधायक को यह अनुमति देता है कि वह वोटिंग के टाइम पर अनुपस्थित रह सकता है, अगर पार्टी से सहमत ना हो तो। कि भाई अगर वो बोले कि मुझे वोट नहीं करना है, मैं आपके इस बिल से सहमत नहीं हूँ, that he is permissible, he can be absence. अब सेकंड लाइन, अगर दो लाइन का व्हिप जारी किया जाता है तो इसका मतलब ये है होता है कि उपस्थित तो होना ही पड़ेगा आपको किसी भी कीमत में। अगर तीन लाइन वाला व्हिप जारी होता है तो सदस्यों को पार्टी नीति के अनुसार ही मतदान करना होगा, जो पार्टी ने बोला है आपको वही करना पड़ेगा। ठीक है, अब अपन देख लेते हैं कि हाई कोर्ट का जो आदेश है उसमें व्हिप, जो कि चीफ व्हिप हैं कांग्रेस के, उन्होंने कैसे इसका हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट में फैसला के लिए अपनी याचिका को दायर किया। उसको हम किहोतो होलोहान प्रकरण 1992 के नाम से जानते हैं। अब उच्चतम न्यायालय की संवैधानिक पीठ के फैसले में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि अदालतों को विधानसभा अध्यक्ष के अंतिम निर्णय से पहले, आप ये यहाँ पर वर्ड याद रखना कि अंतिम निर्णय से पहले अयोग्यता की कार्यवाही में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। अयोग्यता कार्यवाही की न्यायिक समीक्षा भी काफ़ी सीमित की गई है। और इस केस में क्या हुआ राजस्थान संकट वाले में, जो हाई कोर्ट है उन्होंने पहले ही हस्तक्षेप कर दिया, इसलिए जो चीफ व्हिप हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर दी हाई कोर्ट के। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है मुल्लापेरियार बांध से। अब इसके मध्य में क्या विवाद है, हमेशा यह न्यूज़ में रहता है, चर्चा में रहता है। आज हम इसकी पूरी कहानी को जानेंगे, स्टार्टिंग से लेकर के अब तक की कहानी। तो आइए शुरुआत करते हैं, इसकी स्थापना कब हुई थी उससे। इसकी स्थापना अठारह सौ सतासी से लेकर अठारह सौ पंचानवे के बीच में हुई थी। लगभग इसको बनाने में आठ साल लग गए थे। ठीक है, अब एक नज़र हम इसकी लोकेशन पे भी डाल देते हैं। यह दक्षिण भारत के केरल और तमिलनाडु राज्य की सीमा के बीच में स्थित है। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर ये देख सकते हो MULLAPERIYARDAM. अब ये स्थित तो कहाँ है, स्थित तो है यह केरल में, लेकिन तमिलनाडु को इसके संबंध में अधिकार दिए गए हैं। अब ऐसा क्यों, हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। इसका उद्देश्य यह था कि उस टाइम पर अठारह सौ सतासी के आसपास जो मद्रास प्रेसिडेंसी थी, जहाँ पर ब्रिटिश रूल हुआ करता था, उसमें मदुरई शुष्क वर्षा क्षेत्र को सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध कराना एक आवश्यक कदम था। तो ब्रिटिश सरकार के टाइम पे इस डैम को बनाया गया। क्यों? क्योंकि मदुरई शुष्क क्षेत्र को सिंचाई के लिए पानी दिया जा सके। क्लियर है यहाँ तक? अब अपन आगे बढ़ते हैं। अब इसके बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। जैसा कि अपन ने डिस्कस किया कि MULLAPERIYAR बांध केरल के इडुक्की जिले में स्थित है और यह मुल्लायर और पेरियार नदियों के संगम में बना हुआ है। आप ये दोनों ही नदियाँ याद रखिएगा और पेरियार नदी, ठीक है, क्योंकि ये किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि MULLAPERIYAR DAM के आसपास कौन सी नदियाँ हैं, तो आप बता दीजिएगा। अब डिस्कस करते हैं कि इसकी स्थापना के समय कैसी परिस्थितियाँ थीं। वर्ष 1886 में जब ब्रिटिश रूल था, तब त्रावणकोर के महाराजा और भारत के राज्य सचिव, जो कि ब्रिटिश सरकार के अधीन होते थे, के मध्य पेरियार सिंचाई कार्यों के लिए 999 वर्षों के लिए एक पट्टा या अनुबंध पत्र लीज इंडेंचर जारी किया गया, जिसे पेरियार लेक लीज एग्रीमेंट कहा जाता है। पर हस्ताक्षर करने के बाद इसका परिचालन तमिलनाडु को दे दिया गया। कहानी समझ में आई कि MULLAPERIYAR DAM दो नदियों के संगम में स्थित है, जिसको मुल्ला, मुल्लायार या पेरियार नदियों का संगम कहते हैं। त्रावणकोर के राजा और भारत के राज्य सचिव के बीच एक मध्य संधि होती है, जिसको पेरियार लेक लीज एग्रीमेंट कहते हैं, और यह केरल में स्थित है, लेकिन तमिलनाडु के द्वारा इसको परिचालन किया जाता है। ये आप इसको देख सकते हैं, ये तमिलनाडु है और ये बैगई डैम आप देख सकते हो, और ये है MULLAPERIYAR DAM। ये पेरियार झील है, यहाँ से ये है, ये इसका कैचमेंट एरिया है, इसको आप देख सकते हो, सिंचाई के लिए इसको यूज किया जाता था, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ और जानकारी हम ले लेते हैं। अब सबसे पहले एक टाइमलाइन के ऊपर हम नज़र डाल देते हैं। जैसा कि अपन ने डिस्कस किया कि अठारह सौ छियासी नौ सौ निन्यानवे वर्षों के लिए एक पट्टा अनुबंध पत्र पेरियार लेक लीज एग्रीमेंट लागू किया गया। फिर उसके बाद 1970 में, यानी कि भारत की फ्रीडम के बाद, तमिलनाडु और केरल दोनों राज्यों के द्वारा इस समझौते का क्या किया गया, नवीनीकरण कर दिया गया। फिर 1979 में ही एक साधारण भूकंप से MULLAPERIYAR बाँध में दरारें पड़ जाती हैं। अब उसके बाद भारत सरकार के अधीन केंद्रीय जल आयोग द्वारा इस बाँध का अध्ययन किया गया और इसने बाँध के जलाशय में संग्रहित पानी का स्तर को 142 फीट से 136 फीट तक कम करने के लिए कहा, ठीक है। अब अपन सबसे पहले एक चीज़ और जान लेते हैं कि इसमें तमिलनाडु का पक्ष क्या है और केरल का पक्ष क्या है। तमिलनाडु का मानना है कि अगर बाँध के पानी का स्तर कम किया गया तो जो मदुरई के किसान हैं उनको नुकसान होगा, और केरल का वहीं दूसरी तरफ पक्ष ये है कि अगर पानी को कम नहीं किया गया तो कभी भी आपदा आ सकती है या भूकंप आ सकता है, और जल का स्तर 6 पॉइंट के नीचे होने के कारण लाखों लोगों की जान को और जैव विविधता को नुकसान हो सकता है। अब अपन ने दोनों के पक्ष जान लिए। अब जानते हैं सुप्रीम कोर्ट ने इसमें क्या इंटरवीन किया। फिर 2006 में सुप्रीम कोर्ट ने 142 फीट की अनुमति दे दी और जबकि केंद्रीय जल आयोग ने कितनी दी थी? 136 फीट। ठीक है, केरल सरकार द्वारा 2003 में केरल सिंचाई एवं जल संरक्षण अधिनियम एक पारित किया गया। आप इसको याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम में पूछ सकता है कि केरल का सिंचाई एवं जल संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया। ठीक है, तो 2003 में। तो इन्होंने मुल्लापेरियार का अधिकतम जल स्तर कितना रखा था? 136 फीट निर्धारित किया था और सुप्रीम कोर्ट ने कितना बोला? 142। तब 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने केरल के एक्ट 2003 को असंवैधानिक करार दे दिया। तो अब तक की कहानी ये है। आई होप अब आपको सारा कुछ मामला समझ में आ गया होगा। अब अपन कुछ चीज़ें और डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि ये पेरियार नदी है, ये इस डैम में पानी गिराती है अपना। ये बैगई डैम है, ये मदुरई सिटी जिस नदी के किनारे बसा है वो है रिवर बैगई। यहाँ पर अगर आपसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए पूछ लिया जाए तो आप इसको ऐसे लगाइएगा। ये तो जैसे तिरुवनंतपुरम राजधानी हो गई केरल की, ठीक है। MULLAPERIYARDAM, इडुक्की डैम, अपन साउथ टू नॉर्थ चलते हैं तो पहले MULLAPERIYARDAM आ गया, फिर इडुक्की आ गया, इसके बाद बनासुरा सागर डैम, ये भी काफ़ी न्यूज़ में रहता है, आप इसको लोकेशन को याद रखिएगा, ये कोझिकोड के आसपास है। और ये है वायनाड, जो लोकसभा चुनाव के दौरान काफ़ी न्यूज़ में रही। अब आइए नेक्स्ट न्यूज़ को अपन डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है ग्रामोद्योग विकास योजना से। यह खबरों में क्यों रहा? सबसे पहले यह जानते हैं कि ये कहाँ से लिया गया। ये हमने पीआईबी और द हिंदू के न्यूज़पेपर से इस खबर को लिया है। यह खबरों में इसलिए रहा क्योंकि हाल ही में ग्रामोद्योग विकास योजना के अंतर्गत अगरबत्ती निर्माण में संलग्न कारीगरों की भलाई के लिए एक कार्यक्रम को मंजूरी दी गई। अब इसको जारी किसने किया हम ये देख लेते हैं, ये किसने चलाई है योजना। इसको जारी करने के लिए एमएसएमई मंत्रालय और खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग, जिसको केवीआईसी के द्वारा जारी किया गया। यह तकनीकी प्रशिक्षण देगा और वित्तीय सहायता भी प्रदान करेगा। किनको? अगरबत्ती निर्माण में संलग्न कारीगरों को। अब इसका महत्व क्या होगा? अगरबत्ती उद्योग में क्या होगा? आत्मनिर्भरता आएगी ताकि आयात को कम कर दिया जाए और स्थायी रोजगार को दिलाया जा सके। अब आयात निर्यात तो आई होप आप समझते होंगे। अब यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात यह है कि यह यो, इस योजना के अंतर्गत चार प्रोजेक्ट पहले से ही चल रहे हैं, जिसमें एक तो नॉर्थ ईस्ट में ही चल रहा है। तो अब इसमें और क्या-क्या होगा? इसमें कुछ मशीनें दी जाएंगी कारीगरों को, जिससे उत्पादन में तेज़ी लाने के लिए कारीगरों को मदद मिल सकती है। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है ढोल, या जिसको हम ढोले भी कहते हैं।
अब ये खबरों में क्यों रहा? हाल ही में मैमल रिव्यू में प्रकाशित एक संरक्षण के लिए एक रणनीतिक रोड मैप प्रकाशित किया गया, जिसमें भारत के लुप्त प्राय ढोल के संरक्षण की बात की गई थी। इसे wild life conservation society India, Florida विश्वविद्यालय और वन्य जीव संरक्षण ट्रस्ट और national centre for biological science के द्वारा इसको निकाला गया। आप ये ढोले की तस्वीर को देख सकते हैं। ढोल को एशियाई जंगली कुत्ता भी कहते हैं, भारतीय आवारा कुत्ता भी कहते हैं, या लाल कुत्ता भी कहते हैं। प्लस मेन इम्पोर्टेंट ये है कि इसको पहाड़ी भेड़िया के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि ये भेड़िया जैसा ही लगता है। आप इसको देखो यहाँ पे। लेकिन ढोले के बारे में एक चीज़ कही जाती है कि हाईली सोशल एनिमल है, ये लोगों के साथ रहना पसंद करता है। बाघ के अलावा यह भारत में एकमात्र बड़ा मांसाहारी जीव है। अब इसका IUCN STATUS क्या है? इसको IUCN STATUS की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखा गया है। अब इसके संरक्षण की बात अगर करें तो कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश इसके संरक्षण के मामले में उच्च रैंक पर हैं। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2020 से। अब इसको एक एक पॉइंट डिस्कस करते हैं। इसे कौन देता है? इसे CSIR यानी कि वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद देता है। अब क्यों देता है? CSIR के विभिन्न संस्थानों में काम करने वाले वैज्ञानिकों को उनकी उपलब्धियों के लिए यह दिया जा सकता है। ये उपलब्धियां जैविक विज्ञान, रासायनिक विज्ञान, पृथ्वी वायुमंडल, महासागर, भूमंडलीय विज्ञान, इंजीनियरिंग, भौतिक विज्ञान आदि में दिया जाता है। अब चलो क्यों दिया जाता है ये पता कर लिया। अब अपन जानते हैं कि इसमें दिया क्या जाता है। इसमें एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है और पचास हज़ार रुपये का नगद पुरस्कार और एक पट्टिका भी दी जाती है। पट्टिका मतलब बैज टाइप का होता है, इसमें नाम वाम और उसका उपलब्धि को लिखा जाता है। अब ये किसे मिले आप इसको देख सकते हो। साइंस में देवज्योति चक्रवर्ती को दिया गया, केमिकल साइंस फील्ड में सूरज सोमान को दिया गया, earth atmosphere ocean and planetary science के लिए जगदीशन लोगनाथन को दिया गया और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में इंदु एलिजाबेथ को दिया गया और मनोज के आर गुप्ता को दिया गया। अब अपन ने ये तो रही करंट की न्यूज़, ये अपन ने जान लिया किसी भी फैक्चुअल एग्जाम, फैक्चुअल क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब अपन जानते हैं इसको जारी करने वाली संस्था के बारे में, क्योंकि अगर आईएएस के एग्जाम में पूछा जाएगा तो कहीं ना कहीं एक ऑप्शन ये डाल दिया जाएगा। यह एक अखिल भारतीय संस्थान है। इसकी स्थापना सितंबर 1942 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा CSIR का वित्त पोषण किया जाता है। पंजीकरण अधिनियम 1860 के अंतर्गत स्थापित यह एक स्वायत्त निकाय के रूप में पंजीकृत है। तो आप ये पॉइंट बहुत ज़्यादा अच्छे से याद रखना, इसको बार-बार रिवीजन करना क्योंकि ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इसके अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, जो उपाध्यक्ष भी होते हैं एक, और कई अन्य सदस्य होते हैं। अब इसका उद्देश्य क्या है? परिषद का उद्देश्य राष्ट्रीय महत्व से संबंधित वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान कराना है। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है ई फ्लो, जो कि इंडियन एक्सप्रेस के न्यूज़पेपर से हमने ली है। उत्तर प्रदेश सरकार ने कम से कम छः नदियों के प्रदूषित हिस्सों के लिए न्यूनतम पर्यावरण प्रवाह को ठीक करने की योजना बनाई है। अब ये छह नदियाँ कौन-कौन सी हैं, सबसे पहले हम इसको ही देख लेते हैं। सरयू, हिंडन, रामगंगा, बेतवा, घाघरा या राप्ती। नदियों के प्रदूषित हिस्से के लिए ई प्रवाह को विनियमित करने की योजना बनाई गई है। अब ये प्रदूषण को कैसे कम करेगा ई फ्लो, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि जैसे कोई नदी होती है वो चोक हो जाती है, उसमें पानी ही नहीं आ रहा तब उसमें क्या अपशिष्ट पदार्थ जमा होने लगते हैं, जिससे नदी प्रदूषित होने लगती है। ठीक है, जैसे कि हम मीठी रिवर है उसको देख सकते हैं, काफ़ी प्रदूषित नदी है। साबरमती नदी को देख सकते हैं, प्लस यमुना नदी उत्तर प्रदेश में हम इसको देख सकते हैं, काफ़ी प्रदूषित नदियाँ हैं। तो एक पॉइंट यहाँ पर इम्पोर्टेंट याद रखने वाला है कि अभी तक गंगा नदी ही देश की एकमात्र ऐसी नदी है जिसके लिए केंद्र सरकार के द्वारा ई प्रवाह तय किया गया है। 2018 में गंगा के लिए ई प्रवाह को ठीक करते हुए जल शक्ति मंत्रालय ने एक अधिसूचना जारी की थी। अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो जाता है जल शक्ति मंत्रालय। उससे पहले हम मैप में एक नज़र डाल देते हैं। यूपी की ये नदियों का मैप है, आप इसको देख लीजिए। ये यहाँ नेपाल के साथ इसकी सीमा लगती है, उत्तराखंड के साथ, और ये यहाँ पर राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, ये हो गया मध्य प्रदेश और बिहार के साथ सीमा लगती है। अब आइए नदियों को देख लेते हैं। ये है हिंडन नदी, जिसको इसमें शामिल किया गया है। ये है राप्ती नदी, घाघरा नदी, गंगा नदी को आप देख सकते हैं, धसान नदी और बेतवा नदी ये रही। ये केन रिवर है। अगर ये कभी-कभी क्रोनोलॉजिकल में लगाने के लिए दे देते हैं तो आप सबसे पहले चंबल आती है, फिर एक काली सिंध पड़ती है बीच में, ठीक है, फिर बेतवा, धसान और केन, आप इसको लगा सकते हैं लाइन पे। ठीक है, आइए कुछ नदियों के बारे में और जान लेते हैं कि हिमालय से उद्गमित होने वाली यूपी की नदियाँ जो हैं वो गंगा, यमुना, शारदा काली, रामगंगा, घाघरा, राप्ती, गंडक या रोहिणी आदि हैं। मैदानी क्षेत्र से उद्गमित होने वाली, ये हिमालय से नहीं आती हैं लेकिन मैदानी क्षेत्र से उद्गमित होती हैं, जिसमें कि गोमती, वरुणा, शई, पांडो और ईसन नदी है। ठीक है, अब दक्षिणी पठारी क्षेत्र से उद्गमित होने वाली, जैसा कि अभी यहाँ पे अपन ने डिस्कस किया, चंबल, बेतवा, केन, सोन, रिहंद, टोंस और कन्हार। आप ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आइए इससे संबंधित जल शक्ति मंत्रालय के बारे में कुछ बेसिक जानकारी ले लेते हैं।
जल शक्ति मंत्रालय, यह दो मंत्रालयों को शामिल करके बनाया गया है। अब दो मंत्रालय कौन-कौन से हैं? जल संसाधन, नदी विकास एवं गंगा संरक्षण मंत्रालय, दूसरा पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय। इन दोनों को शामिल किए जाने से पहले भारत में जल संबंधी कार्य ही अलग-अलग मंत्रालयों के द्वारा किए जाते थे, जिससे होता क्या था कि कई बार कन्फ्यूज़न पैदा हो जाता था और स्थिति फिर कन्फ्यूज़न वाली होती है तो कोई भी काम ढंग से नहीं होते हैं। उनको लगता है कि वो कर देंगे, उनको लगता है कि वो कर देंगे, इसी में नदियों का प्रदूषण बढ़ता रहा। ठीक है, इसके बाद अब उम्मीद जगी है कि जल शक्ति मंत्रालय कुछ इसमें काम करके दिखाएगा। जैसे कि पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत अधिकांश नदियों के संरक्षण का काम किया जाता था। ठीक है, आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालयों के द्वारा इसकी जल आपूर्ति की देखरेख की जाती थी। कृषि मंत्रालय के अंतर्गत आते थे ये सूक्ष्म सिंचाई परियोजनाएं और जल संबंधी सभी कार्यों को अब क्या कर दिया गया है, जल शक्ति मंत्रालय के दायरे में ला दिया गया है, जिससे एक रूपता आएगी और विकास का मार्ग सुनिश्चित होगा। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है दासता रिपोर्ट से, यानी कि SLAVERY रिपोर्ट। अब ये चर्चा में क्यों रहा, तो आप एक पॉइंट तो सबसे पहले यही याद रख लेना कि 30 जुलाई को वर्ल्ड डे अगेंस्ट ट्रैफिकिंग मनाया जाता है। इसी अवसर पर कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट्स इनिशिएटिव, जिसको सी एच आर आई, और अंतर्राष्ट्रीय दासता विरोधी संगठन, जिसको वॉक फ्री कहा जाता है, के द्वारा जारी किया गया। तो आप ये याद रखना कि SLAVERY रिपोर्ट जो है वो सी एच आर आई और वॉक फ्री के द्वारा निकाली जाती है। किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, जैसे आई ए एस के एग्जाम में तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है रिपोर्ट। जो भी नई रिपोर्ट आती है आप उसको बारीकी से देख लिया करिए। रिपोर्ट के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को जान लेते हैं। इस रिपोर्ट में राष्ट्रमंडल देशों द्वारा 2018 में बलपूर्वक श्रम, मानव तस्करी और बाल श्रम को समाप्त करने के लिए तथा एस डी जीज जो 8.7 है उसको प्राप्त करने के लिए तथा आधुनिक दासता की स्थिति को वर्ष 2030 तक समाप्त करने के लिए किए गए वादों की प्रगति का आकलन करना इसका उद्देश्य था। ठीक है, लगभग सभी देशों में बहुत कम प्रगति हुई है, ऐसा इस रिपोर्ट में बताया गया है कि कोई भी देश इतना अप टू डेट नहीं हुआ कि जिसने काफ़ी सारे सुधार किए हों। आप ये इसका लोगो देख सकते हो, 30 जुलाई को मनाया जाता है वर्ल्ड डे अगेंस्ट ट्रैफिकिंग। वर्तमान में कोई राष्ट्रीय कार्य योजना नहीं है। अगर हम भारत के संदर्भ में देखें तो अगर आपसे ऑप्शन में ये बना दिया जाए कि भारत में इसके लिए कानून मौजूद है, ठीक है, तो आप उसको गलत कर दीजिएगा, क्योंकि वर्तमान में कोई राष्ट्रीय कार्य योजना है ही नहीं। हालांकि संविधान में उल्लेख काफ़ी किए गए हैं जिनको अपन बाद में भी देखेंगे। विश्व की बाल वधुओं की कुल संख्या का लगभग एक तिहाई तो भारत में ही निवास करता है। बाल वधु मतलब कि जो बचपन में जिनकी शादी हो जाती है उनको कहते हैं। भारत द्वारा एशिया के अन्य सभी राष्ट्रमंडल देशों की तरह अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के 2011 के जो घरेलू कामगारों पर कन्वेंशन बनाया गया था या जिसको 2014 के फोर्स्ड लेबर प्रोटोकॉल बनाया गया था, भारत ने अभी तक इसकी पुष्टि ही नहीं की है। तीन पॉइंट याद रखना, कोई भी कार्य योजना नहीं है। दूसरा, 2011 के जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ के जो रूल्स थे उन पर। तीसरा, फोर्स्ड लेबर प्रोटोकॉल पर जो नियम बने हैं भारत ने उसकी पुष्टि नहीं की है। तो आप ये पॉइंट याद रखना। आइए इससे संबंधित कुछ संविधान में वर्णित प्रावधानों को देख लेते हैं। आर्टिकल 21 जो है वो जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित है। तो किसी व्यक्ति को जीवन और स्वतंत्र रूप से जीने के लिए अधिकार देता है, ठीक है, उसको लेबर या दासता के रूप में नहीं देखा जा सकता। आर्टिकल 23 बलात् श्रम पर प्रतिबंध लगाता है, मतलब कि बलपूर्वक हमें किसी से श्रम नहीं करवाना है, ठीक है। आर्टिकल 24 कारखानों आदि में 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कार्य करने से प्रतिबंधित करता है। आर्टिकल 39 राज्य को श्रमिकों, पुरुषों और महिलाओं के स्वास्थ्य एवं सामर्थ्य को सुनिश्चित करने के लिए निर्देशित किया गया है, ठीक है। अब इनके जो श्रमिक, पुरुष, महिला के स्वास्थ्य संबंधी मुद्दे हैं उनको देखा जाएगा आर्टिकल 39 के तहत। आर्टिकल 42 राज्य को निर्देश देता है कि वह काम की उचित एवं मानवीय स्थितियों को सुरक्षित रखे और मातृत्व राहत के लिए प्रावधान करे। मतलब कि मातृत्व राहत, अगर कोई लेडीज़ प्रेग्नेंट है तो उस क्षेत्र में जहाँ वो काम करती है उनके लिए काफ़ी सुरक्षा के। तो आप यहाँ पर ही देख सकते हो आर्टिकल 21, 23, 24 जो कि मौलिक अधिकार से संबंधित हैं, जिनको मूल अधिकार भी कहते हैं, इनके संबंध में, और आर्टिकल 39 और 42 राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं। अब इसको जारी करने वाली संस्था के बारे में जान लेते हैं। कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट्स इनिशिएटिव, इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में, आप ये याद रखिएगा। यह उन्नीस सौ सतासी में स्थापित हुआ। राष्ट्रमंडल में मानव अधिकारों की व्यवहारिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए यह काम करता है, ठीक है। तो ये आप देख लो, सतासी में स्थापित हुआ, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। राष्ट्रमंडल चौवन स्वतंत्र एवं समान संप्रभु राज्यों का एक स्वैच्छिक संघ है जो कि उन्नीस सौ उनचालीस में बना राष्ट्रमंडल के अधीन काम करता है। मतलब जो राष्ट्रमंडल देश हैं उनके अधीन काम करता है। और राष्ट्रमंडल देश कौन है उनको आप, मैं अभी बता देता हूँ कि ये जो ब्रिटेन के उपनिवेश थे पहले बहुत सारे, ठीक है, जब उनको आज़ादी मिली तब ब्रिटेन ने मतलब इन सबको अपने एक अप्रत्यक्ष प्रभाव में रखने के लिए एक संगठन बनाया जिसको कॉमनवेल्थ देश कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखने की ज़रूरत है वो ये है कि केवल ब्रिटिश उपनिवेश ही नहीं है कि जो इसके भागीदारी बन सकते हैं, बल्कि इसका भागीदार तो कोई भी बन सकता है। जैसे कि मोजाम्बिक ब्रिटिश साम्राज्य का अंग कभी नहीं हुआ, इसके बावजूद भी वह राष्ट्रमंडल देशों में शामिल है। और इसकी सदस्यता जो है वो लीगली बाइंडिंग नहीं है, किसी को छोड़ना हो तो वो कभी भी छोड़ सकता है। ये मुक्त हैं और समान स्वैच्छिक सहयोग पर निर्भर हैं, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं।
परीक्षा उपयोगी अन्य महत्वपूर्ण खबरें, ठीक है। हाल ही में इंडियन एक्सप्रेस के रिपोर्टर दीपंकर घोष को और People's Archive of Rural India यानी कि परी पी ए आर आई ने उत्कृष्ट पत्रकारिता के लिए इस साल का प्रेम भाटिया पुरस्कार जीता है। तो प्रेम भाटिया पुरस्कार किसको दिया गया? दीपंकर घोष को और पी ए आर आई को। आप ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये भी पूछ सकता है कि प्रेम भाटिया पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है, तो आप बता देना पत्रकारिता से संबंधित है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में पद्म श्री रेन सोनम सेरिंग लेपचा के निधन पर शोक व्यक्त किया। अब ये हस्ती कौन थे, इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये सिक्किम में लेपचा संस्कृति के पुनरुद्धारक के रूप में इनको जाना जाता है, जहां उन्होंने अपना सबसे ज़्यादा समय व्यतीत किया। अब लेपचा संस्कृति जो कि सिक्किम की स्थानीय है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि लेपचा जनजाति के लोग केवल सिक्किम में ही पाए जाते हैं। यह यह जनजाति नॉर्थ ईस्ट के कई राज्यों में भी निवास करती है। भारतीय लोक और पारंपरिक लेपचा गीतों की एक श्रृंखला विस्तृत पुस्तिका जो है इन्होंने निकाली है। 1960 में ऑल इंडिया रेडियो पर भी लोक संगीत इनके द्वारा बजाया गया है। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को देखते हैं। स्कॉच गोल्ड अवार्ड क्या है और किनके द्वारा दिया जाता है? यह जनजातीय कार्य मंत्रालय के द्वारा दिए जाने वाली एक छात्रवृत्ति योजना है और यह आदिवासियों के सशक्तिकरण के लिए दिया जाता है। इसको हम गोल्ड स्कॉच अवार्ड और आईटी के क्षेत्र में जो काम करने करने वाले हैं स्टूडेंट, उनको स्कॉलरशिप ये दी जाती है। तो आइए एक नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, इसको अपन कल डिटेल से डिस्कस करेंगे। हाल ही में किस के द्वारा कृषि मंत्रालय के टर्म ऑफ रेफरेंस नामक रिपोर्ट जारी की गई? कृषि मंत्रालय के द्वारा, वाणिज्य मंत्रालय के द्वारा, पंद्रहवें वित्त आयोग के एच एल ई जी के द्वारा, नीति आयोग के द्वारा, एच एल जी एफ यानी हाई लेवल एक्सपोर्ट ग्रुप के द्वारा। तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि टर्म ऑफ रेफरेंस क्या होता है। बदलते अंतर्राष्ट्रीय व्यापार परिदृश्य में, चूँकि समय बदल गया है, ठीक है, लोगों की आवश्यकताएं भी बदल गई हैं और आवश्यकताओं के अनुसार ही वह उत्पाद जो होते हैं उनका यूज करने लग गए हैं। तो भारतीय कृषि उत्पादों में, चाहे वो वस्तुएं हों या प्रोसेस्ड फूड हो या नॉन प्रोसेस्ड, प्रोसेस्ड का मतलब होता है कि उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करके उसकी क्वालिटी को बढ़ा दिया जाए, समझ में आया। और फूड प्रोसेसिंग होता है जैसे कि आलू है, आलू से अपन ने चिप्स बना दी, चना है, चना से अपन ने बेसन बना दिया, ठीक है। ऐसी जब चीज़ें बनती हैं तो इसको हम फूड प्रोसेसिंग कहते हैं।
तो भारतीय कृषि उत्पादों के निर्यात और आयात प्रतिस्थापन अवसरों का आकलन करना है इस रिपोर्ट का उद्देश्य। निर्यात को स्थिरतापूर्वक बढ़ाना है हमें और आयात की निर्भरता को हमें क्या करना है, कम करना है, ताकि हमारा डॉलर सुरक्षित हो सके। इसी के संदर्भ में जो सुझाव दिए गए हैं उन्हें टर्म ऑफ प्रेफरेंसेस कहते हैं, मतलब कि किस किस चीज़ को प्रेफरेंस देनी है बदलते अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य के अनुसार। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन, और अगर आपको ये डिस्कशन पसंद आ रहे हैं और आपके एग्ज़ाम की दृष्टिकोण से आपको इम्पोर्टेंट लग रहे हैं तो आप अपनी स्क्रीन में दिख रहे लाल बटन को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बगल में ही लगे बेल आइकन दबा सकते हैं, ताकि डेली स्टार्ट विद प्राउड के द्वारा किए जा रहे प्रयासों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी हिंदी माध्यम का एक अच्छा प्लेटफॉर्म पता चल सके। और आप अपने कमेंट बॉक्स में अपने सजेशन भी दे सकते हैं कि हमें और क्या-क्या कोर्सेज चलाने चाहिए जो आपकी एग्ज़ाम की दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट हो। इसी के साथ वीडियो की समाप्ति करते हैं। एक बार फिर से आपको रक्षाबंधन की खूब खूब शुभकामनाएं। धन्यवाद।